Hi guys, welcome back. So भाई सलार का ट्रेलर और सलार अपने आप में कंट्रोवर्सी क्रिएट ना करे ऐसा हो नहीं सकता। सलार के ट्रेलर को लेकर क्या कंट्रोवर्सी चल रही है इस वक्त, सोशल मीडिया का क्या हाल है और सलार के ट्रेलर को लेकर नेगेटिविटी के बारे में ये वीडियो है। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। बात करूंगी मैं आपसे सबसे पहले प्रभास की, as an actor and as a star. मतलब प्रभास का जब नाम आता है ना तो हम नाम तो हम बात करते हैं सबसे पहले बाहुबली की, फिर बाहुबली 2 की, और उसके बाद बात करते हैं हम आगे की कंट्रोवर्सीज की जो कि प्रभास से शुरू से तब से ही एक बार अटैच हो गई, अभी सलार के टाइम तक चल रही हैं। तो भैया ट्रेलर रिलीज हुआ, ये परसों रिलीज हुआ फर्स्ट ऑफ दिसंबर शाम को सात बजकर उन्नीस मिनट पर, और उसके बाद व्यूज की तो भाई बरसात होनी शुरू हो गई थी, लेकिन बरसात होनी शुरू हो गई रिव्यूज की भी, जिसमें मैंने भी अपना एक रिव्यू दिया था और सभी ने अपना अपना ओपिनियन बताया कि क्या है कैसा है। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग चीज पता है क्या रही, despite of all the opinions, positive, negative, neutral, whatever it is, 24 घंटे में 116 मिलियन व्यूज, 116 मिलियन व्यूज एक ट्रेलर ने करके दिखाए। इसके बाद इससे पहले भी काफी रिएक्शंस आने लग गए थे, काफी चीजें बोलने लग गए थे लोग, मजा नहीं आ रहा यार ट्रेलर में, पता है ऐसा लग रहा है जैसे केजीएफ की सस्ती कॉपी है, कि केजीएफ के सेट पे सलार को बना दिया है, ये कोयले की खदान है। मैं बता रही हूँ आपको, ये सारे वर्ड्स जो हैं ये बहुत हर तरफ से आ रहे थे फॉर सलार। एंड जो डबिंग है हिंदी की वो मजा नहीं आ रहा यार हमारे को इसमें, you know जो प्रभास की डबिंग हुई है हिंदी की वो अच्छी नहीं लग रही है, वो शरद केलकर की आवाज नहीं लग रही है, और एक्सपेक्टेशंस तो हमारी कुछ और ही थी। प्रशांत नील ने मेरे ख्याल से बहुत ही अंडररेटेड काम किया है, ऐसा क्यों बना दिया है। और अभी इस वक्त पर हम इतना सारा एक्शन देख चुके हैं, फिर से एक्शन, और ये फिल्म तो पृथ्वीराज सुकुमारन की लग रही है और प्रभास की नहीं लग रही है। सो, मुझे <laughs> मतलब सारे रिएक्शंस एक तरफ और दूसरी तरफ फैंस का जो सपोर्ट है वो दूसरी तरफ। एंड जस्ट सी, जो कुछ भी रिएक्शंस आए, जो कुछ भी नेगेटिव कंट्रोवर्सीज क्रिएट होने की कोशिश हुई, उनका जिल्च फर्क पड़ा, zero, absolutely zero. The fans were indifferent, क्योंकि फैंस वो रिव्यूज नहीं देख रहे, फैंस वो चीज नहीं सुन रहे जो वो बोल रहे हैं, या जिसका जो ओपिनियन है वो उसका पर्सनल ओपिनियन है, उसको नहीं अच्छा लगा, उसको नहीं पसंद आया। मेरे हिसाब से ये एक ऐसी फिल्म होगी, एक ऐसा ट्रेलर तो हमने देखा ही, फिल्म भी एक ऐसी होगी जो कि आपको you know एक बॉक्स ऑफिस पर एक मेमोरेबल नंबर देकर के जाएगी in terms of Prabhas's you know जितनी भी फिल्म्स रही हैं। और जहां तक रही बात ऑडियंस को कंटेंट जो है वो उतना सरप्राइजिंग या उतना वो नहीं लग रहा है। पहली चीज तो यार हमको पहले से पता था कि क्या कलर ग्रेडिंग है ऑफ सलार। उस इस फिल्म को कब्जा से भी कंपेयर किया जा रहा था, which is, which is a Kannada movie, Upendra sir की मूवी है, बहुत ही बड़े एक्टर हैं वो, लेकिन कब्जा डिड नॉट वर्क, मतलब बॉक्स ऑफिस वाइज उतना ज्यादा उसका वो नहीं रहा, और लोगों ने बहुत ट्रोल भी करी थी कि केजीएफ की बिल्कुल ही सस्ती कॉपी थी, ये था वो था। तो मेरे को ये कहना था सिर्फ यार, पहले से आपको सारी चीजें पता है, टेम्पलेट पता है, whatever the character is वो पता है, whatever the director is doing वो पता है। उसके बाद एक जबरदस्ती का जब, मतलब कहते हैं कि जिसको जबरदस्ती आग में घी डालने वाली चीज या जबरदस्ती झगड़ा करवाने लगाने वाली चीज, और उसमें फिर कई लोगों ने वो एंगल भी निकाल लिया, डंकी वर्सेस सलार वाला एंगल भी निकाल लिया कि देखो उधर देखो और इधर देखो, अगर आप कंपैरिजन करो, look at the you know content and everything. So I just have to say this कि इस सबसे कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा किसी की भी कलेक्शंस को, क्योंकि दोनों ही फिल्मों के फैंडम्स बहुत बड़े हैं। इस फिल्म का स्पेशली मैं, मैं अगर ये बोलूं कि मजा नहीं आया और ऐसे सेंसेशनल टाइप की चीजें बोलना या जिससे प्रभास ने अपनी औकात दिखा दी, ऐसे ऐसे वर्ड्स आ रहे थे और मुझे बहुत ही वो शॉकिंग लग रहे थे, because वो चीजें I, it's not my cup of tea. और मुझे, मुझे लग रहा था कि शायद कहीं ना कहीं या तो जबरदस्ती, मतलब इतना इतना खराब, इतना खराब बोला जा रहा है कि जैसे पता नहीं क्या ही देख लिया, क्या ही हो गया। I would say यार कहानी है और दो दोस्तों की कहानी है। पृथ्वीराज सुकुमारन राजा के किरदार में है। अभी आप सोचो ये रोल स्विच होते हैं, रिवर्सल्स होते हैं। अगर फॉर एग्जाम्पल राजा के किरदार में हमारे पास ये प्रभास होते हैं एज एन एक्टर और पृथ्वीराज सुकुमारन होते सलार, तो तब आप ये बोल सकते थे कि ये फिल्म जो है ये पृथ्वीराज सुकुमारन की फिल्म है, अम, क्योंकि मेन कैरेक्टर जो है वो तो सलार का है। अभी अपने ट्रेलर में जो देखा है, एक छोटा सा पार्ट देखा है और वो उसमें सबसे बड़ा ड्राइविंग फोर्स ही सलार है, सबसे बड़ा ड्राइविंग फोर्स ही ये कैरेक्टर है। So how can people actually react so stupidly saying कि ये फिल्म जो है ये पृथ्वीराज सुकुमारन की ज्यादा है, क्योंकि उनको स्क्रीन टाइम ज्यादा मिला हुआ है in the trailer, not in the movie. अभी तक तो मूवी नहीं आई ना, ऑफकोर्स ट्रेलर में देख करके इतने सारे अजम्पशंस, इतने सारे कंक्लूजन्स जो हैं निकाल के रख दिए लोगों ने। और उसके बाद फिर कई, कई लोगों ने उसको सोशल मीडिया पर भी बहुत ज्यादा ट्रोलिंग शुरू कर दी। Social media was full of you know जो भी जिसको बोलना था वो बोल रहे थे। लेकिन एक कह सकते हैं कि एक जवाब जो है वो फैंस की तरफ से ही आया कि सबसे बड़ा जो बेंचमार्क था वो था of the view counts and it is the most viewed Indian trailer of any movies. मतलब ये, ये चीज लाना कोई मजाक बात नहीं है। और वो अगर कंटेंट अच्छा नहीं होगा तो शायद फैंस भी सपोर्ट नहीं करेंगे। मैं आपको बता रही हूँ, फैंस भी ऐसे नहीं होते हैं कि जो कंटेंट पसंद नहीं आया उसको भी सपोर्ट करेंगे। आदि पुरुष आज तक फैंस भी बहुत सारे ऐसे हैं जो आदि पुरुष को भी गालियां देते हैं, और वो सच है, क्योंकि आदि पुरुष में जो प्रॉब्लम थी वो थे director, that was Om Raut ने जो किया था। सो, जितना भी दारोमदार है, मुझे लगता है एक एक्टर से ज्यादा एक डायरेक्टर के सर पे होता है क्रेडिट किसी फिल्म को सक्सेसफुल या फिर एक बहुत बड़ी फ्लॉप डिजास्टर बनाने का। सो आई देखो अभी आपके सामने एक एग्जाम्पल है, जस्ट अभी रिसेंट क्या एग्जाम्पल है कि आ, मैं डिजास्टर नहीं बोलूंगी, लेकिन जो हमारी एक्सपेक्टेशंस थी स्पाई यूनिवर्स टाइगर थ्री से, Manisha Sharma as a director उसको फुलफिल नहीं कर पाए, जो एक्सपेक्टेशंस थी कर पाए हैं, वो अच्छे नंबर पर आ गई है। मैं, मैं तो रोज ही उसके बारे में रिपोर्टिंग दे रही हूँ। I think मैं ही हूँ सिर्फ जो कोई जो टाइगर की अभी भी कलेक्शंस बता रही हूँ। But look at what the director can actually do with the actor. अच्छे, अच्छा काम निकलवाना एक, एक डायरेक्टर का वो है जिम्मा। सो, मुझे लगता है प्रशांत नील पर कोई शक नहीं है, कोई शुबा नहीं है कि प्रशांत नील ने कुछ भी you know हमारे को डिसअपॉइंट किया होगा कहीं पर भी। I would say It's too early to जज, it is too early to जज and look at the support that this movie is getting from the fans, और वो तब नहीं होता है अगर कंटेंट अच्छा ना हो। सो, मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि ये सब ट्रोलिंग और ये सबसे कुछ फर्क पड़ेगा नहीं यार, ये ऑलरेडी एक बड़ा बेंचमार्क ले चुकी है, एक बड़ा पायदान ले चुकी है, अपने नाम कर चुकी है। एंड, uh, आगे चल के देखेंगे मूवी में हमारे को और क्या देखने को मिलता है। और एक न्यूज़ आ रही है ट्रेलर नंबर टू की, उसको मैं आपको बाद में जरा थोड़ा और कंफर्म हो जाए फिर मैं आपको जरूर बताऊंगी कि सलार का सेकंड ट्रेलर भी आ सकता है। सो, <clears throat> जरूर बताऊंगी उसके ऊपर, बट तब तक के लिए आपका क्या रिएक्शन है इस सब कंट्रोवर्सी पे, let me know in the comment section, and if you like this video give it a thumbs up, don't forget to share it, and don't forget to subscribe to my channel. Just call Storifying.